ओके, तो आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और बहुत इंपॉर्टेंट स्पेशली beginners के लिए। किस एरिया में beginners? तो ये आप देख रहे पा रहे हो, ये वन कार्ड है, अ, ये ICICI का प्लैटिनम है, ये ए, कोटक का A double one dream different है। इन तीनों कार्ड्स में क्या सिमिलैरिटीज़ है कि ये तीनों कार्ड्स ही Credit कार्ड्स हैं। तो Credit Card के बिगनर में, और तीनों FD बेस्ड भी हैं, वो भी है, सही बात है, लेकिन Credit Card पे चलते हैं अभी ब्रॉडर। तो Credit Card जो beginners होते हैं 18 ईयर्स, जैसे ये कमेंट आया मेरे पास और शुभंकर आर्या का है, और इन्होंने लंबा चौड़ा कुछ कुछ पूछा है, लेकिन सब कुछ एक बिगनर पर्सपेक्टिव से। एक बिगनर Credit Card के दुनिया में कैसे आ सकता है, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, तो इनके सारे क्वेश्चन को आंसर करेंगे और इसको आप अपनी लाइफ से भी रिलेट कर सकते हो। मतलब जो भी बिगनर ये वीडियो देख रहे हैं या नहीं भी देख रहे हैं, तो कुछ गुड हैबिट्स, बैड हैबिट्स या जो भी जो फॉलो करने चाहिए। तो कुछ नहीं, बस इतना ही रखते हैं। अ, इनके बारे में, इनका जो भी क्वेश्चन है उसको आंसर करेंगे। और ये बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होगी क्योंकि ये क्वेश्चन इतने अच्छे से फ्रेम किया हुआ है कि आप किस बहुत सारे चीज़ कवर अप हो जाएँगे इसमें, ठीक है। अ, तो पहले तो ये thanks वगैरह बोल रहे हैं क्योंकि वन कार्ड वर्सेस, देखो एक चीज़ और, अब कुछ अच्छा किया तो थोड़ा प्रचार कर लेना चाहिए। One card versus one card lite जो वीडियो है, अगर आप वन कार्ड से रिलेटेड कोई भी वीडियो ढूंढ रहे हो तो एक बार वो ज़रूर देखने की कोशिश करना, क्योंकि उसमें आपको अच्छे से पता चलेगा। वो काफ़ी <laughs> दो तीन दिन लगा के मैंने वो वीडियो बनाई थी, तो वो अच्छे से सारी डिटेल्स हैं, वो आपको अच्छा लगेगा और क्लियर क्लैरिटी बहुत मिल जाएगी। रिवॉर्ड सिस्टम वगैरह इसका, इसका अलग वीडियो है क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजन है, अभी तक मैं ही यूज़ कर रहा हूँ और रिडीम भी, रिडीम करना भी सीखा है, तो वो सब दिखाऊंगा, लेकिन वो आप चेक कर सकते हो। तो पहले तो ये बोल रहे हैं कि ये 18 है और इनका CIBIL score अभी तक ज़ीरो है, मतलब कुछ जनरेट नहीं हुआ है, ठीक है। तो सही बात है, अब कोई आ, मतलब ये एंट्री है, बिगनर है, और इनके हिसाब से मतलब ये सोच रहे हैं कि क्या ये कार्ड बेस्ट है और Credit score generate करने के लिए, मतलब इनकी जो क्रेडिट हिस्ट्री, क्रेडिट journey है, ताकि CIBIL के पास जो रिपोर्ट हो तो वो स्टार्ट हो सके। तो देखो ये कार्ड बेस्ट है भी और नहीं भी आपके अगले क्वेश्चन के हिसाब से। बेस्ट क्यों है? क्योंकि देखो 18 इयर्स में आपको सिर्फ FD Based Credit Card ही मिलना है। दूसरी बात, किसी किसी बैंक का FD Based Credit Card लेने के लिए भी आपको twenty years, twenty one years का होना चाहिए। वैसे वो लोग अब लोअर कर रहे हैं क्योंकि Credit Card एक बहुत अच्छा इंस्ट्रूमेंट है बैंक्स के लिए पैसा कमाने का। आप जैसे डिफ़ॉल्ट करोगे इतनी हाई इंटरेस्टेड लगती है कि वो काफ़ी प्रॉफिट में चले जाते हैं, उनको फ़ायदा होता है, ठीक है। तो FD Based Credit Card तो ये तीन ऑप्शंस के अलावा भी और ऑप्शंस हैं।
तो देखो, इन तीनों कार्ड के बारे में बात कर लेते हैं। पहली बात, अगर आप FD करा रहे हो अभी, या तो आपकी कुछ पॉकेट मनी बेस्ड होगी या आप डायरेक्ट पेरेंट्स से मांग लोगे इनपुट, मतलब इनपुट कैश, तो क्या है कि जो वन कार्ड है वो आपको 6.5% इंटरेस्ट देगा FD पे। और ये दोनों ही कार्ड अलग अलग टेन्योर में अलग अलग इंटरेस्ट देते हैं, लेकिन वन ईयर की बात करते हैं क्योंकि वन कार्ड सीधे वन ईयर पे रिन्यू होता है। तो वन ईयर की बात करें तो दोनों ही 4.9% दे रहे हैं, जो मैंने लास्ट चेक किया उसमें। तो आपको 1.6% ज़्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है। मतलब अगर आप 10,000 के आसपास से स्टार्ट करोगे तो वन ईयर के एंड में आपके पास 160, एक सौ साठ रुपये ज़्यादा होंगे अगर आप वन कार्ड, यानी एस बी एम बैंक इसका पार्टनर है FD Based Card के लिए, तो वो आपको मिल जाएगा। दूसरी बात, अगर आप सच में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हो, अगर उस टाइप की मनी है आपके पास, 50,000 की मैं बात कर रहा हूँ, तो वन कार्ड आपको डायरेक्टली मेटल कार्ड देता है FD बेस्ड ही। और देखो मेटल तो मेटल ही होता है, ठीक है, जैसे बोलते हैं ना अपने तो अपने होते हैं, वैसे ही मेटल कार्ड मेटल होता है। तो 50,000 में आपको मेटल कार्ड मिलेगा। इन दोनों के केस में वैसा कुछ नहीं है, प्लास्टिक ही मिलेगा। तीसरी बात, अगर आप लो से भी स्टार्ट करना चाहते हो तो ये सिर्फ 2000 से स्टार्ट हो रहा है, <laughs> इन दोनों में ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तीसरी बात, 110% लिमिट की आपको लोग बताएंगे, लेकिन उसमें एक कैच है कि 110% लिमिट आप यूज़ नहीं कर सकते, तो मिलने का क्या फ़ायदा, कोई फ़ायदा नहीं है। वो मार्केटिंग गिमिक है आपको अच्छा लगने के लिए, ठीक है, आपको अच्छा लगेगा <laughs> कि ठीक है मेरे पास 110% लिमिट है करके। इसके अलावा रिवॉर्ड सिस्टम अगर समझोगे, अगर आप थ्री कैटेगरीज पे स्पेंड कर पाते हो पर मंथ, तो इसमें आपको फाइव एक्स वन कार्ड में बोनस रिवॉर्ड्स मिलते हैं। उस हिसाब से इसका जो रिवॉर्ड कन्वर्जन रेट आता है ये इन दोनों कार्ड से बेटर आ जाता है, ठीक है। अब चलो, मैंने कार्ड तो एक्सप्लेन कर दिए जो मेरे पास थे पर्सनल यूज केस में। अब आते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How much time does this take, does this card take for CIBIL score report because Cred does not allow to create Cred account? पहले फर्स्ट पार्ट आंसर करते हैं। देखो हाउ मच टाइम तो पता नहीं, मेरा खुद ही फर्स्ट मंथ हुआ है और अभी तक तो ये शो नहीं हुआ है मेरी रिपोर्ट में। मेरी रिपोर्ट आ गई थी कल ही, मैं आपको वो भी दिखा सकता हूँ। इन दोनों कार्ड की लेकिन अगर बात करें तो कोटक में ज़्यादा टाइम लग गया। CIBIL ने जो मेरी रिपोर्ट डाली CIBIL score की, वो ये थर्ड मंथ में आया, मतलब दो मंथ बाद रिपोर्ट किया इन्होंने तो थर्ड मंथ पे शो हुआ। ICICI ने एक मंथ बाद रिपोर्ट किया तो सेकंड मंथ में शो हो गया था इसका, तो ये बेटर है इससे, कोटक से, ठीक है। थ्री मंथ्स और ये सेकंड मंथ। वन कार्ड का एक मंथ बीत चुका है, अभी तक नहीं शो हुआ है, कोई बात नहीं, वन मंथ में ऐसे भी ज़रूरी नहीं हो जाए, तो इस पर अपडेट दूंगा मैं बाद में।
अब आपकी सेकंड क्वेरी की बात करते हैं और ये बहुत कॉमन मिस्टेक है कि Cred does not allow to create account without CIBIL score 750। तो देखो क्रेड जो है ना वो CIBIL पे काम नहीं करता, वो Experian पे काम करता है मोस्टली 99%। पता नहीं आप ने कहाँ से दिया, लेकिन मैंने क्रेड को देखा भी है और क्रेड में जो रिपोर्ट जो भी अपडेट होते हैं वो सारे Experian वाले होते हैं। Experian भी CIBIL की तरह ही एक अथॉरिटी है, वो भी आपको रिपोर्ट देती है, सिमिलर बेसिस पे जज करते हैं, लेकिन स्कोर का वेरिएंट थोड़ा अलग अलग हो जाता है, उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे CIBIL में अगर 750 को अच्छा मानते हैं तो Experian में 800 प्लस को अच्छा मानते हैं, ठीक है। तो Experian में अब रिपोर्ट होने में कितना टाइम लगता है वो भी मैं बता दूं। Experian में आपको शौक होगा जान के कि <laughs> Experian में कोटक ने रुला दिया मुझे। ये फोर्थ मंथ में, मतलब चौथे मंथ में जाके भी अपडेट, मतलब मेरा CIBIL score आने के एक मंथ के बाद वाले मंथ में ये Experian में आया। और ये वैसे ही, क्योंकि ये कार्ड मैंने बाद में लिया, अगर किसी ने मेरी अनबॉक्सिंग वगैरह की वीडियोस देखी हैं इसकी, तो ये सेकेंड मंथ में ही शो अप हो गया। तो या तो ऐसा है ना कि ये कार्ड ही बेकार था, मतलब Experian में अपडेट करने के लिहाज से, या ऐसा है कि एक बार आपका अगर रिपोर्ट अपडेटेड है ना तो जो बाकी कार्ड्स होते हैं वो उस पर जल्दी जल्दी अपडेट होते जाते हैं, मतलब क्योंकि आपका पहले से वहाँ पे बैलेंस शीट, डेटा शीट जो भी बोलो वो है, तो बैंक्स को बस डालना होता है। लेकिन जो फर्स्ट क्वेरी है, क्योंकि ये तो मेरा फर्स्ट कार्ड था, मेरा भी ज़ीरो था, मतलब क्लीन स्लेट, तो फर्स्ट में हो सकता है थोड़ा टाइम लगता हो, ठीक है। फिर भी मैंने आपको एक आइडिया दे दिया कि ये इसने रुला दिया मुझे, मेरा क्रेड, <laughs> मैं रिवॉर्ड्स <laughs> का इंतज़ार करता रह गया और क्रेड के कितने अच्छे अच्छे ऑफर्स निकलते चले गए, और ये फोर्थ मंथ लग गया। तो कोटक में तो भाई थोड़ा रुक ही जाना, ICICI प्रेफर कर लो। वन कार्ड से मैंने बोला CIBIL में ही नहीं आया तो Experian में भी अभी नहीं शो हुआ है, एक मंथ ही हुआ है, एक मंथ में शो भी नहीं होता है, कैसे होगा? एक मंथ के बाद ही वो रिपोर्ट करेंगे ना, उनके पास आपकी बिल पेमेंट हिस्ट्री वगैरह सब कुछ होना चाहिए, तब तो वो पहली बार रिपोर्ट करेंगे। लास्ट क्वेश्चन से पहले एक छोटी सी चीज़ और, कार्ड्स तो ठीक है, लेकिन आपको क्या ट्राई करना चाहिए मैं बता दूं। फ्लिपकार्ट पे लेटर या अमेजॉन पे लेटर से मेरी पर्सनली एकदम मज़ा नहीं आया था। फ्लिपकार्ट पे लेटर जो है उसने एक मंथ में ही CIBIL में अपडेट कर दिया था, क्योंकि वो एज अ लोन शो होता है ना, तो लोन वो लोग जल्दी अपडेट करते हैं। तो फ्लिपकार्ट पे लेटर जो है वो मेरा एक मंथ में ही शो हो गया था, तो आप ज़रूर उसके लिए अप्लाई कर दो, ठीक है।
कम से कम CIBIL आपका अपडेटेड रहेगा, Experian तो होता रहेगा। मतलब क्रेडिट के लिए Experian चाहिए, मैं अभी दिखा भी दूंगा लास्ट में, आपका सारे क्वेश्चंस खत्म कर लूँ। लास्ट क्वेश्चन है, after generating CIBIL score how much CIBIL score will I get, will it be 750? देखो ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है और सिंपल सी बात है। स्कोर जो है ना वो बहुत अलग अलग चीज़ पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। मैं सारे ये बता देता हूँ आपको एक बार क्राइटेरियाज क्या क्या होते हैं, मैंने यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है। देखो क्राइटेरिया होता है कि आपने कितने पेमेंट्स कर दिए ऑन टाइम, फिर होता है आपके पास अकाउंट का मिक्स कैसा है, फिर होता है आपका आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है। मतलब आप समझ रहे हो ना कि outstanding balance in the sense कि आपने कितना खर्च किया, कितना पे कर दिया, कितना बचा हुआ है पे करना, आपके अकाउंट की एज कितनी है और आपने कितने क्रेडिट इंक्वायरीज वगैरह की। ये सारे मेन फैक्टर्स हैं। मेन तो भाई वही है कि आपने कितना पेमेंट किया, कितने कार्ड्स हैं और कितना आउटस्टैंडिंग है। मेन वही है कि आपको थर्टी परसेंट से कम खर्च करना है वगैरह। अब मैं बताऊं कि सेवन फिफ्टी स्टार्टिंग स्टार्टिंग में करना बहुत ईजी है। क्यों ईजी है? आपने कुछ लिया प्रोडक्ट, मान लो आपने ये कार्ड ले लिया, आपका एक लिमिट है। आप क्या करो ना कि आप फर्स्ट मंथ में उसको यूज़ ही मत करो। नहीं मेरी बात समझो, <laughs> यूज़ कर लो हल्का सा, अपने दिमाग को ये बोल के रखो कि मेरे पास तो ये है ही नहीं। मतलब आपके पास हो तो भी आप बोलो ये तो है ही नहीं। आप बस एक दो ट्रांजैक्शन करो और उसका जैसे ही बिल जनरेट हो थर्टी परसेंट से कम रखना, ट्वेंटी परसेंट, मैं तो बोलता हूँ ट्वेंटी परसेंट से भी कम रखा करो, क्योंकि मैंने विदेश में भी एक दो चीज़ें फॉलो की हैं, विदेश का कुछ कुछ देख रहा था, क्योंकि खैर छोड़ो क्यों देख रहा था वो छोड़ो, तो मैंने एक दो चीज़ फॉलो किया तो ट्वेंटी परसेंट से भी कम वो लोग बेस्ट मानते हैं। तो इस तरह से खर्च करो कि आपके टोटल लिमिट के ट्वेंटी परसेंट से कम का भी बिल जनरेट हो और फिर उसको पेमेंट कर दो तुरंत बिल जनरेट होते ही, ठीक है। तो फर्स्ट दो मंथ्स में क्या होगा कि अगर आप इस तरह की मेंटालिटी लेके चलोगे तो क्रेडिट वगैरह को लगेगा इसने लिया तो है लेकिन इसके पास इतना कैश है या इतना डेबिट वगैरह से ही इसका ट्रांजैक्शन है कि मेरे ऊपर लाइबिलिटी नहीं है, ये खर्च नहीं कर रहा है, ये मस्त है, इसको बस ज़रूरत पड़ती है तो ये खर्च करता है। तो आप उस हिसाब से मतलब पुश होता है, आपका क्रेडिट स्कोर ऊपर जाता है क्योंकि आपके पूरी लिमिट बची रहेगी, ठीक है, आपके पेमेंट्स ऑन टाइम रहेंगे। आप बस अब सौ, सौ, मान लो आप दो सौ रुपये खर्च करते हो बस, तो दो सौ रुपये अगर बस खर्च करते हो तो दो हज़ार मान लो बेस स्टार्ट करते हैं तो टेन परसेंट हो गया। टेन परसेंट आपने यूज़ किया, वो क्रेडिट्स को पता चलेगा अच्छा ठीक है इसने टेन परसेंट यूज़ किया है टोटल अमाउंट का, और आपने तुरंत भी पेमेंट कर दिया, तो इसको लगा अच्छा वाह, मतलब इसने हंड्रेड परसेंट में से सिर्फ टेन परसेंट, मतलब उतनी ज़रूरत है। देखो ज़्यादा अगर आप यूज़ करते हो तो क्या इफेक्ट पड़ता है, वो ना साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिकल इफेक्ट है बैंक्स के ऊपर। क्या है कि अरे अगर आप सेवेंटी परसेंट लिमिट यूज़ कर लो मान लो, तो बैंक को लगेगा अरे इसके पास तो पैसे ही नहीं है, ये जो हम लोग से लोन ले रहा है या हम लोग से जो क्रेडिट ले रहा है उसको ही खर्च कर देता है पूरा, और फिर जब पैसे आते हैं तो रीपेमेंट होती है। लेकिन अगर आप टेन परसेंट यूज़ करोगे तो क्या थिंकिंग जाएगी, अच्छा इसके पास पैसे हैं, इसने ऐसे ही एडिशनल ले लिया है, तो मतलब कोई लाइबिलिटी नहीं है ना अगर आप टेन परसेंट यूज़ कर रहे हो तो। ठीक है, तो स्टार्टिंग के मंथ्स में सेवन फिफ्टी करना बहुत ईजी है। बाद में हो सकता है कि आपके खर्चे बढ़ जाएं, आप कुछ कुछ में ज़्यादा यूज़ करने लगो, तो उस हिसाब से थोड़ा सा ऊपर नीचे क्रेडिट स्कोर होता रहता है। मैं अपना भी आपको दिखा दूंगा अभी। चलो आपके क्वेश्चंस खत्म हो गए। और जो मैंने बोला था कि फ्लिपकार्ट पे लेटर ज़रूर चेक करना, वो एक मंथ में ही शो हो जाता है एज अ लोन। अब मैं दिखाता हूँ कि क्रेडिट स्कोर की जर्नी कैसे ऊपर नीचे होती रहती है। हाँ, तो ये देख लो, ये है मेरा क्रेडिट स्कोर की जर्नी। ये यहाँ से स्टार्ट हुआ 770, 780 तक गया, फिर से वापस आया थोड़ा नीचे, अभी 763 है, और ये प्रोजेक्टेड है कि ये ऊपर जाएगा। ये कौन सा ऐप है? तो ये वन स्कोर ऐप है, मैंने लिंक विंक डाला हुआ है तो वो मैं फिर से डाल दूंगा। तो ऊपर नीचे क्यों जाता है? तो देखो नीचे इसलिए भी जाता है, अगर आप न्यू अकाउंट्स खोलोगे तो क्रेडिट को कंपनी को लग, मतलब क्रेडिट कंपनी को नहीं, CIBIL को लगता है कि आपको और ज़्यादा क्रेडिट की ज़रूरत पड़ रही है, मतलब आप और ज़्यादा कार्ड्स और ज़्यादा लोन्स इसलिए ले रहे हो, ठीक है। और दूसरा इसलिए कम हुआ है मेरा क्योंकि मेरा आउटस्टैंडिंग बैलेंस, अब देखो सेल वगैरह में आपने देखा ही कि मैंने कुछ ज़्यादा ही शॉपिंग कर ली थोड़ी बहुत, तो वो पूरा पेमेंट नहीं हो पाया और बिल जनरेट हुआ तो थर्टी परसेंट से ऊपर थी, मतलब मेरी स्पेंड जो वैल्यू है लिमिट से थर्टी परसेंट से ज़्यादा स्पेंड वैल्यू थी। तो उन्हें लगा होगा कि हाँ ठीक है, बच्चे के पास <laughs> नहीं थे पैसे खर्च करने, फिर भी इसने पूरा Credit Card अपना इस्तेमाल किया। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं। चलो होप आपका सारा क्वेश्चन आंसर हो गया। और ठीक है, मैं इसका लिंक फिर से डाल दूंगा अगर किसी को चेक करना है। अभी अभी भी वही है, टू थाउजेंड से FD स्टार्ट है, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है इन दोनों पे, अभी भी सिर्फ फोर पॉइंट नाइन मिल रहा है, पता नहीं क्यों। और आपको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा, आपको ज़्यादा पैसे, मतलब आप कमा रहे हो एक तरह से, दस हज़ार पे एक सौ साठ रुपये एक्स्ट्रा। और रिवॉर्ड सिस्टम भी अच्छा है, अगर आप तीन कैटेगरीज में यूज़ कर पाते हो तो आपको इन दोनों के रिवॉर्ड सिस्टम से बेटर इसमें मिलता है। एक चीज़ क्या और बेटर है कि इसमें डायरेक्ट कैश में कन्वर्ट होता है, इन दोनों में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है। ये आपको पे बैक पॉइंट्स देते हैं, पे बैक पे पार्टनर आपने सुना होगा, बिग बाज़ार वगैरह का पहले शॉपिंग पार्टनर था। और इसमें आपको कोटक के ही पॉइंट्स मिलते हैं, तो कोटक का अपना स्टोर है, वहाँ रिडीम करो या कुछ भी करो। कोटक में माइलस्टोन रिवॉर्ड्स वगैरह भी हैं, तो वो अगर आप रीच कर पाते हो एक साल में सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़, तो थोड़ा सा बेटर हो जाता है रिवॉर्ड स्ट्रक्चर। लेकिन one card day to day basis पे, मंथली बेसिस पे आ, सही है। अगर आप तीन कैटेगरीज में यूज़ करते हो तो आपको वन परसेंट का वो रिवॉर्ड सिस्टम समझाऊंगा। चलो फिर बाय।
होप क्लियर हो गया हो सब। और बिगिन करो अपनी क्रेडिट जर्नी, ज़रूरी भी है क्योंकि बाद में आपको और टाइम नहीं मिलेगा। अगर आप अभी भी चेक करो तो आपको अपने घर के बड़ों में से ऐसा कोई ना कोई नहीं, बहुत लोग मिल जाएंगे जिनका कोई क्रेडिट स्कोर नहीं है, ठीक है। तो क्रेडिट स्कोर डेवलप करो, बाद के लिए भी ज़रूरी होता है। इसी के बेसिस पे आपको लोन से लेके बाकी क्रेडिट कार्ड्स, और क्रेडिट कार्ड्स देखो इंपॉर्टेंट नहीं होगी आपको at the end of the day खर्च करने के लिए भी कैशबैक मिल रहा है। पॉइंट समझ रहे हो? चलो फिर बाय।